मारसल पोर्या सिंग असिस्टेंट प्रोफेसर दुमाते बाले आज मैं आपके सामने लिपिट क्या होते हैं उसकी बारे में बताने चाहरे हैं लिप सबसे लिपिट परणे से पहले सबसे पहले हम यह चाहरे होते हैं कि लिपिट हमारे किन से मिलके बले होते हैं लिपिट्स जो हमारे होते हैं, लिपिट्स के अंदर बहुर सारी चीज़े आते हैं, लिपिट्स के अंदर इसले की बने होते हैं, तो लिपिट्स हमारे जो होते हैं, लिपिट्स में बने होते हैं, लिपिट्स के बने होते हैं, लिपिट्स के बने होते हैं, लिपिट्स के ब हमारे तो तर्फिलेट्स होते हैं तर्फिलेट्स बिसिकली हमारे जुने भी बोले डाइट वाइल होते हैं वो सबके अंदर विजाइन कोते हैं तर्फिलेट्स से होते हैं वो मिलके बने होते हैं आईसोफ्रीम यूनित यह वह उप्रेंट यूनित है जिसको हम लोग बोलते हैं आइसोप्रीम यूनिट आइसोप्रीम यूनिट का स्ट्रक्चर होता है C5H8 इस C5H8 को हम लोग बोलते हैं आइसोप्रीम यूनिट इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं इसके यह आइसोप्रीम यूनिट मिलके बनाती है टैस्पिनोइट अगर हम लोग बूसरे शक्तों में बोले कि टल्तिनुट्स कैसे बनता है, तो गाल से बनता है । इसको हम लोग आइसो प्रिन यूलिट्स बनता है, और यह बनता है, ऑद TO तर्पीनाइट्स है तर्पीनाइट्स को हमने अलग अलग कैटिप्रीस में क्लासिफाई किया है according to आइसोप्रीनुनित तो पहला जो है इसको हमने कोलते हैं पिरन को किहां तर्पीनाइट्स तो different classes of terpenoids का formation होगा मतलब isoprene unit को common terpenoids के अंदर depend रहेगी लेकिन अगर इस unit का हम लोग reputation करते एक जोडे, दो जोडे, ती, चार ऐसे करके अगर हम लोग different terpenoids unit को एक हिसले से attach करते हैं तो different kind of terpenoids बनते हैं इसको हम लोग लोग classification में बोल सकते हैं तो common terpenoids में विशू होते हैं यह हमारे protein है C10 add 16 इसके अंदर जो पारगर होता है तो C10 होता है मतलब अगर हम लोग आइसो प्रीम unit के अंदर एक आइसो प्रीम all add करते तो C10 हो जाएगा और X16 हो जाएगा जो क्या प्रीम आइसो प्रीम unit को हम लोगे इसके अंदर क्या होगा addition के बार C10 add 16 जो कि यहां लिखा गया है तो इसको अगर आइसो प्रीम unit को अगर 2 times add करते हैं तो हमारा बंदा है C10 add 16 इसको हम लोग लोगते है monoturpenoids इसके अंदर कार्वन होता है तो C10 होता है और जित्वार जो monoturpenoids होती है यह optically active होती है इसके बार हम आपको परले बताईती है Optically active मतलब अगर हम लोग plane polarized light pass कर रहे हैं तो वो अपना rotation textro-oltebral delivery form में कर सकते हैं गुछना है सैस्की टर्पिनाइट्स सैस्की टर्पिनाइट्स में अगर हम लोग monoturpenoids में एक और आइसोप्रीम यूनिट को दोड़े मतलब तीन आइसोप्रीम यूनिट को दोड़े तो हमारा इस vector बनता है C50H24 इसमें कैसी जेंदी classification में क्या होती है आइसोप्रीम यूनिट का addition होता जरा है तो यह different time for classification तो formation हो रहा है उसके आप पड़ेंगे आप डाय टर्पिनाइट्स डाय टर्पिनाइट्स के आपने इसमें C20H32 होता है मतलब हम लोग जो हमारा सस्कीव टर्पिन है इसमें अगर K4 आईसोप्रीम यूनिट को हम इसमें आज रहाद गए तो हमारा जो को दूसरा classification गए ना वो गए आए टर्पिनाइट्स रपिनाइट्स डाय टर्पिनाइट्स इसमें हम लोग additions करा है आईसोप्रीम यूनिट का उसकी बड़ हमँआ आई अगर ज़ाय करते इसकी बड़ हम प्रहिए व्हाँ जाइग अकर पहुक्ती हुद्टर्थिनॉइट्स लोग जाते हैं description Australia review अगर भूस तर्फिनॉइट्स देम गार्फिनुध्स हम लोग अड करेंगे तो different kinds of derping aids का coordination होगा तो हम गेस क्लासिपिकेशन पर यह देखा कि derping aids किससे मिलकी बनाना है isofreen unit से बनाना है isofreen unit क्या होती तो कि carbon और hydrogen से मिलकी बनी होती है C5H होता है तो अगर हम लोग isofreen unit को add करते जाएंगे तो different kinds of क्या बनेंगे hydroterping, satsuterping, dieterping, dry terpene and poly terpinoids इनका formation होगा अब हम लोग लिखेंगे कि हमारे जो गोर terpinoids से उनका use क्या होता है तो हमारे क्यों terpinoids और terpinoids का nature क्या होता है गोले टाइट तंचिव्वेट इनके अंदर present होता है ठीक है बोले काइट तंचिवेट अंदर क्या होता है